नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Sharad yadav के निधन पर Lalu Yadav और Tejashwi Yadav ने कही ये बात। Bihar सरकार की कार्यप्रणाली पर High Court ने जताया असंतोष। अब राज्य में नहीं होगी कोयले की कमी। Bihar डीएलएड परीक्षा के exam pattern में हुआ बड़ा बदलाव। पूर्व कोच ने धोनी के संन्यास को लेकर किया खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Sharad yadav के निधन पर Lalu Yadav और Tejashwi Yadav ने कही ये बात। बीती रात जनता दल यूनाइटेड के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व केंद्रीय मंत्री Sharad yadav का 75 साल में गुरुग्राम के फोर्टिस अस्पताल में निधन हो गया। वहीं इनके निधन की खबर को सुनकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने एक वीडियो शेयर करते हुए अपने शुरुआती दिनों को याद किया और कहा कि आज उनके निधन की सूचना को सुनकर मन दुखी हो गया है। शरद भाई को मेरी श्रद्धांजलि और उनके परिवार को यह दुख सहने की हिम्मत दे। वहीं Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने Sharad yadav के बेटे और उनके परिवार को सांत्वना दी और कहा कि पहले मुलायम सिंह यादव दुनिया से चले गए और अब Sharad yadav चले गए। उनके निधन से समाजवादी की लड़ाई को बड़ा आघात पहुंचा है। उनके निधन से जो भी सामाजिक न्याय की लड़ाई पीछे छूट गई है उसे आखिरी मंजिल तक पहुंचाने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। Bihar सरकार की कार्यप्रणाली पर High Court ने जताया असंतोष। पटना High Court के जस्टिस पीवी बजंथ्री और जस्टिस अरुण कुमार झा की खंडपीठ के द्वारा विश्वविद्यालय सेवा से जुड़ी एक अपील याचिका पर सुनवाई करते हुए अपना महत्वपूर्ण निर्णय लेकर यह स्पष्ट कर दिया है कि राज्य सरकार की ओर से किसी अपील या अन्य मामले को विलंबित दायर करना राजकोष की बर्बादी या करदाताओं के मिले राजस्व का दुरुपयोग है। बता दें कि इस मामले को लेकर कोर्ट के द्वारा सरकार को चौदह सूत्री दिशा निर्देश दिए गए हैं, जिसके अंतर्गत High Court के किसी भी आदेश का अनुपालन दो सप्ताह में करने या उस आदेश के खिलाफ दायर करने हेतु एक प्रस्ताव चार हफ्ते में अग्रसारित करने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही इस चौदह सूत्रीय निर्देश के अंतर्गत कोर्ट के द्वारा सरकार को कई निर्देश दिए गए हैं, जिसका अनुपालन हो सके इसके लिए कोर्ट ने मुख्य सचिव को दो हफ्ते का समय दिया है मॉनिटरिंग प्रणाली प्रारंभ करने के लिए। प्रदेश में Lumpy virus की लहर, जानवर किए जाएंगे quarantine. Bihar में Lumpy virus के बढ़ते खतरे को देखते हुए इस पर काबू पाने के लिए यह निर्णय लिया गया है कि अब Bihar में बाहर से आने वाली गायों को 14 दिनों तक quarantine किया जाएगा, जिसके बाद ही ये गायें राज्य की अन्य गायों की संपर्क में आ सकती हैं। बता दें कि अब तक इस वायरस की चपेट में राज्य के कुल एक हजार दो सौ अंठावन गाय आ चुके हैं, जिनमें से दो गाय की मौत भी हो चुकी है। तो वहीं अब तक राज्य में कुल नौ सौ तैंतीस पशु अच्छी इलाज से ठीक भी हो गए हैं। इस वायरस को देखते हुए पशु स्वास्थ्य एवं उत्पादन संस्थान के द्वारा कंट्रोल रूम की भी स्थापना की गई है। इस बात की जानकारी पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के सचिव के द्वारा दी गई है। वहीं इसके बचाव के लिए अब प्रदेश के 28 जिलों में टीकाकरण की अभियान की शुरुआत की जा रही है।
BSEB परीक्षा के admit card में त्रुटि होने पर सिर्फ ये काम करके दे सकेंगे एग्जाम। वैसे छात्र जिनके इंटरमीडिएट या मैट्रिक वार्षिक परीक्षा में किसी प्रकार की त्रुटि होती है तो अब वे भी परीक्षा दे सकते हैं। हालांकि परीक्षा देने के लिए उन्हें कुछ काम को करना होगा। बता दें कि Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा अब admit card में त्रुटि होने पर भी परीक्षा देने की अनुमति दे दी गई है। बोर्ड ने कहा है कि अगर किसी परीक्षार्थी के admit card में किसी भी प्रकार की गलती पाई जाती है तो वह उस स्थिति में अपना Aadhaar card, voter card, driving licence, PAN card, passport अथवा फोटो युक्त बैंक में से किसी एक दस्तावेज की छाया प्रति तथा परीक्षार्थी के admit card को केंद्राधीक्षक द्वारा सत्यापित कर एग्जामिनेशन ऐप पर भेजना है, जिसके आधार पर परीक्षार्थी को परीक्षा में बैठने की अनुमति दे दी जाएगी। Bihar की पांच नदियों में शुरू हुई डॉल्फिन की गिनती। केंद्र सरकार की पहल से नमामि गंगे परियोजना के तहत Bihar के पांच नदियों में डॉल्फिन की गिनतियों की शुरुआत हो गई है, जिसका परिणाम दिसंबर तक सामने आ सकता है। बता दें कि Bihar के जिन पांच नदियों में डॉल्फिन की गिनती चल रही है उनमें गंगा, कोसी, सोन, महानंदा और गंडक नदी शामिल है। जानकारी के लिए बता दें कि डॉल्फिन की गिनती की जिम्मेदारी nodal agency wild life institute of India को दिया गया है। हालांकि अब तक गंगा, कोसी और महानंदा में डॉल्फिन की गिनतियों को पूरा किया जा चुका है। मालूम हो कि Bihar में आखिरी बार डॉल्फिन की गिनती 2018 में Bihar सरकार के द्वारा अपने संसाधनों से करवाई गई थी, जिसमें एक हजार चार सौ चौसठ डॉल्फिन पाए गए थे। Ganga Vilas Cruise के उद्घाटन में शामिल हुए Tejashwi Yadav. दुनिया के सबसे लंबे क्रूज Ganga Vilas Cruise के उद्घाटन समारोह में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जगह Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav शामिल हुए। बता दें कि आज यानी शुक्रवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा यूपी के वाराणसी से एमवी Ganga Vilas Cruise को रवाना किया गया, जो यात्रा के दौरान भारत के पांच राज्यों से गुजरते हुए बांग्लादेश से गुजरेगा। इस दौरान Ganga Vilas Cruise के उद्घाटन कार्यक्रम के दौरान उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़े रहे। हालांकि इस दौरान नीतीश कुमार के शामिल नहीं होने पर राजनीतिक गलियारों में चर्चा का दौर शुरू हो गया है। बता दें कि इससे पहले भी नीतीश कुमार जी बीस शिखर सम्मेलन को लेकर हुई प्रधानमंत्री की बैठक में शामिल नहीं हुए थे और अपनी जगह Tejashwi Yadav को भेजा था। Bihar डीएलएड परीक्षा के exam pattern में हुआ बड़ा बदलाव। शिक्षा विभाग के द्वारा Bihar डीएलएड परीक्षा के exam pattern में बड़ा बदलाव कर दिया गया है। बता दें कि किए गए बदलाव के अनुसार अब इस परीक्षा में गलत उत्तर देने पर किसी भी अभ्यर्थी का नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। इसके साथ ही अब अभ्यर्थियों को ढाई घंटे में 120 प्रश्नों का ही जवाब देना होगा, जबकि पहले अभ्यर्थियों को डेढ़ घंटे में 150 प्रश्नों का जवाब देना पड़ता था। हालांकि अभ्यर्थियों को नए पैटर्न में एक सही जवाब के लिए अब तीन की जगह एक ही अंक दिए जाएंगे। जानकारी के लिए बता दें कि अब सफल होने के लिए न्यूनतम अंक 35 कर दिया गया है, जिसमें आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को 30 अंक लाने होंगे। वहीं अब उन अभ्यर्थियों को भी इस परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया जाएगा जो इंटरमीडिएट परीक्षा में शामिल होने वाले हैं।
अब राज्य में नहीं होगी कोयले की कमी। Bihar में अब कोयले की कमी नहीं होने वाली है। दरअसल मिनिस्ट्री ऑफ कोल के द्वारा भागलपुर के पीरपैंती प्रखंड का नाम रखते हुए इसके उत्खनन की मंजूरी भी दे दी गई है। बता दें कि मिनिस्ट्री के द्वारा इसका नाम मंदार पर्वत कोल ब्लॉक निर्धारित किया गया है और इसे राजमहल कोल्ड फील्ड में शामिल कर दिया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि मंदार पर्वत कोल ब्लॉक का उत्खनन की जिम्मेदारी मिनिस्ट्री के द्वारा metal scrap trade corporation limited यानी कि एम एस टी सी एल को दी गई है। बताते चले कि इसके लिए चौबीस जनवरी को फाइनेंशियल बीड खुलेगा, जिसके बाद एग्रीमेंट कर लीज पर कोयला उत्खनन शुरू कर दिया जाएगा। मकर संक्रांति और सरस्वती पूजा के लिए पुलिस का फ्लैग मार्च। पटना पुलिस की टीम पटना यूनिवर्सिटी में सरस्वती पूजा को लेकर पूरी तरह अलर्ट मोड में आ गई है। बता दें कि बीती रात पुलिस ने पटना यूनिवर्सिटी हॉस्टल कैंपस समेत कॉलेज कैंपस में संदिग्ध स्थानों की जांच पड़ताल की और साथ ही फ्लैग मार्च भी किया। पीर बहोर थानाध्यक्ष के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मकर संक्रांति के दिन गंगा नदी में चलने वाले नावों पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। दरअसल सरस्वती पूजा के पहले कई बार चंदा विवाद हो जाता है तो कई बार पटना यूनिवर्सिटी के हॉस्टल के छात्राओं और स्थानीय लोगों के बीच झड़प हो जाती है। इसी को देखते हुए किसी प्रकार का कोई लॉ एंड ऑर्डर न टूटे या न बिगड़े, इसलिए पटना पुलिस अलर्ट हो गई है। मकर संक्रांति पर नहीं होगा राजद का दही चूड़ा भोज। पूर्व केंद्रीय मंत्री Sharad yadav के निधन को लेकर राजद के द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है। बता दें कि राजद के द्वारा सोशल मीडिया पर दी गई जानकारी के अनुसार अब मकर संक्रांति के अवसर पर राजद के द्वारा किया जाने वाला भोज को स्थगित कर दिया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि राजद की ओर से कहा गया है कि राजद के वरिष्ठ नेता आदरणीय Sharad yadav जी के असामयिक दुखद निधन के कारण कल दिनांक 14 जनवरी 2023 को राबड़ी आवास पटना में मकर संक्रांति के अवसर पर आयोजित दही चूड़ा भोज स्थगित कर दिया गया है। चौसा विवाद पर जांच समिति का हुआ गठन। बक्सर के चौसा में किसानों पर हुए लाठीचार्ज को लेकर Bihar प्रदेश कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह के द्वारा इस मामले को गंभीरता से लेते हुए बक्सर सदस्य कांग्रेस विधायक संजय कुमार तिवारी उर्फ मुन्ना तिवारी, राजपुर विधायक विश्वनाथ राम और औरंगाबाद विधायक आनंद शंकर सिंह को शामिल करते हुए समिति का गठन किया है। यह तीन सदस्यीय समिति इस बात की जांच करके अविलंब रिपोर्ट प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह को सौंपेगी। दरअसल चौसा में निर्माणाधीन थर्मल पावर प्लांट के भू अधिग्रहण में किसानों व भूस्वामियों के द्वारा मुआवजे नहीं मिलने को लेकर पचासी दिनों से धरना दिया जा रहा था, जिसके बाद मंगलवार की रात को पुलिस ने किसानों के घर में घुसकर सभी के ऊपर लाठी चार्ज कर दी, जिससे आक्रोश में आए किसानों ने पावर प्लांट को क्षतिग्रस्त कर दिया और साथ ही पुलिस के कई वाहनों को आग के हवाले भी कर दिया। खाद की कालाबाजारी पर सुधाकर सिंह का बयान। एक बार फिर से सरकार के पूर्व कृषि मंत्री और रामगढ़ विधानसभा से राजद विधायक सुधाकर सिंह ने सरकार की व्यवस्था पर उंगली उठाते हुए खाद को हो रही कालाबाजारी पर अपना बयान दिया है। दरअसल बीते दिन गुरुवार को बरारी गांव में अमरा तालाब नहौना पथ के पुनर्निर्माण के लिए लगभग दो माह से धरने पर बैठे किसानों से मिलने पहुंचे, जहां उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि जब मैंने कालाबाजारियों और भ्रष्टाचारियों पर शिकंजा कसना चालू किया तो सरकार में बैठे कुछ लोगों के पेट में दर्द हो गया। उन्होंने कहा कि अगर कोई भी सरकार किसानों का दर्द नहीं समझ सकता है तो उसके परिणाम अच्छे कैसे हो सकते हैं। मुझे नहीं पता कि इस क्षेत्र की सड़कों का ऐसा हाल कैसे हुआ और किसकी लापरवाही का नतीजा है ये। पर आने वाले सात से आठ महीनों में इस सड़क का निर्माण कार्य फिर से शुरू हो सके, इसके लिए मैं अपनी ओर से पूरी संभव प्रयास करूंगा। बारहवीं बोर्ड में पचहत्तर प्रतिशत के साथ टॉप 20 परसेंटाइल में शामिल स्टूडेंट्स को भी मिलेगा एनआईटी आईआईटी में प्रवेश। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए के द्वारा स्पष्टीकरण कर यह जानकारी दे दी गई है कि अब वैसे स्टूडेंट्स को भी एनआईटी आईआईटी में प्रवेश मिल सकेगा जो बारहवीं बोर्ड में पचहत्तर प्रतिशत प्राप्तांकों के साथ साथ टॉप 20 परसेंटाइल में शामिल होंगे। ऐसे में अब देश के सभी राज्यों के बोर्ड्स को जल्द से जल्द टॉप 20 परसेंटाइल जारी करना होगा। बता दें कि यह परसेंटाइल पिछले दो गत वर्षों की होगी, क्योंकि पिछले गत दो वर्षों से इस मापदंड से स्टूडेंट्स को छूट दी गई थी। वहीं अब इस नियम के लागू होने से उन सभी छात्रों को काफी राहत मिलने वाली है जो एनआईटी आईआईटी में प्रवेश पाने से पीछे रह जाते थे। पूर्व कोच ने धोनी के संन्यास को लेकर किया खुलासा। पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने 2020 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर से संन्यास ले लिया था। वहीं अब उनके संन्यास को लेकर पूर्व कोच आर श्रीधर के द्वारा एक बड़ा खुलासा किया गया। उन्होंने कहा कि धोनी के संन्यास के बारे में उन्हें और ऋषभ पंत को जानकारी दी गई थी। उन्होंने कहा कि मैनचेस्टर में न्यूजीलैंड के खिलाफ हमारे विश्व कप सेमीफाइनल में रिजर्व डे की सुबह में मैं ब्रेकफास्ट हॉल पहुंचने वाला पहला व्यक्ति था। मैं अपनी कॉफी पी रहा था जब एमएस और ऋषभ अंदर आए, अपना सामान उठाया और मेरे टेबल पर बैठ गए। जिसके बाद ऋषभ पंत ने एमएस धोनी से कहा कि भैया कुछ लड़के आज ही अकेले में लंदन जाने की योजना बना रहे हैं, क्या आप इंटरेस्टेड हैं? एमएस ने जवाब दिया, नहीं, मैं टीम के साथ अपनी आखिरी बस ड्राइव को मिस नहीं करना चाहता। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, कुश कुमार यादव, नुन्नू गोलू कुमार, रविशंकर, नुसरत बन्नू, मुट्टू रंगीला, सुनील कुमार, रहमत परवीन, शंकर मुखिया, नीतीश कुमार, उमेश कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, राजा कुमार रवि, अर्जुन राम, अनवर करीम खान, भान प्रकाश मौर्य। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Sharad yadav के निधन से RJD को कितनी क्षति पहुंचेगी? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।